लगातार बढ़ते कोरोना संक्रमण के बीच रेमडेसिवीर इंजेक्शन की कमी एक बड़ी समस्या बनकर सामने आई है, जिसके बाद कांग्रेस नेता रघु परमार ने मोदी सरकार पर निशाना साधते हुए जल्द से जल्द क्वालिटी फार्मा कंपनी को भी भारत में रेमडेसिवीर इंजेक्शन सप्लाई करने की अनुमति देने की मांग की है। देखिए यह रिपोर्ट। कोरोना संक्रमित मरीजों के इलाज में रेमडेसिवीर इंजेक्शन बेहद आवश्यक हो चला है। यही कारण है कि लगातार इस इंजेक्शन की मांग बढ़ती ही जा रही है। इसी बीच कांग्रेस नेता रघु परमार ने पीएम मोदी से अमृतसर की क्वालिटी फार्मा कंपनी को भी भारत में रेमडेसिवीर इंजेक्शन सप्लाई करने की अनुमति देने की मांग की है। परमार की माने तो अब तक कंपनी को यह इंजेक्शन सिर्फ विदेशों में एक्सपोर्ट करने की अनुमति है। साथ ही कंपनी के पास लाखों की तादाद में इंजेक्शन उपलब्ध हैं जो कंपनी भारत में सप्लाई करना चाहती है, लेकिन एक माह बाद भी कंपनी को अब तक इसके लिए अनुमति नहीं दी गई है।
नमस्कार साथियों, दोस्तों, मित्रों, भाइयों, बहनों, मुझे कल एनडीटीवी न्यूज़ देखकर बड़ा आश्चर्य हुआ और मन में दुख भी बहुत हुआ। ऐसे समय भारत में रेमडेसिविर की कमी चल रही है, इंजेक्शन्स की, और लोग दर दर भटक रहे हैं, पच्चीस पच्चीस हज़ार रुपये में ख़रीद रहे हैं तो भी नहीं मिल रहे हैं। पर कल एनडीटीवी पे जो देखा, quality pharmaceuticals company limited Amritsar, ये कंपनी भी रेमडेसिविर इंजेक्शन बनाती है। इस कंपनी को सिर्फ एक्सपोर्ट की अनुमति है, ये कंपनी हिंदुस्तान में अपना इंजेक्शन नहीं बेच सकती है। उसका कल एमडी खुद टीवी पे देखा, उन्होंने रिक्वेस्ट की गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से कि मेरे पास में लाखों की तादाद में इंजेक्शन्स अवेलेबल हैं, कृपा करके मेरे को इंडियन मार्केट में और इंडिया में इसकी सप्लाई की परमिशन ग्रांट कर, करें। पर मोदी की सरकार ने अभी तक, अब महीना भर होने को आया है, अभी तक उस कंपनी को रेमडेसिविर जो बनाती है क्वालिटी फार्मास्यूटिकल्स, उसको अनुमति जारी नहीं की है। मोदी जी, हम आपसे हाथ जोड़ के विनती करना चाहते हैं, निवेदन करना चाहते हैं कि देश में लाखों लोग मर रहे हैं, आप कृपा करके सरकारी आंकड़ों में मत जाइए। अगर आप सोचते हैं कि सरकारी आंकड़े कम हैं।
बहरहाल अब देखने वाली बात तो यह होगी कि रेमडेसिवीर इंजेक्शन की लगातार बढ़ती मांग के बीच कांग्रेस नेता रघु परमार का दिया यह सुझाव भारत सरकार आखिर कब तक मानती है और आखिर कब तक जिंदगी और मौत की लड़ाई लड़ रहे मरीजों को रेमडेसिवीर इंजेक्शन उपलब्ध हो पाता है। Bureau report, MP news Indore.